हेलो स्चुडेंट्स कैसे हैं आप सब बढ़िया तो आज मैं आपको बताऊंगी क्लाउन फिश के बारे में ये मचली पीले तथा लाल रंग से लेके नारंगी रंकी होती है जिस पर सफेद धारिया होती है इस विशेश तरह की मचली का घर समुत्री आनिमौन के सपर्शकों की मद्ध्य होता है वास्ताप में सबत्री आनिमौन का इस्तिमाल ये अपने शिकारियों से बचने के लिए करती हैं क्लाउन फिश को एनिमौन फिश की रूप में भी चाना जाता है क्योंकि ये समुत्री आनिमौन के समुदाय के रूप में हरती है क्लाउन फिश की 18-30 मान चप्तिहिंग कर उसे खा जाता है और जो बच जाता है वही खाना होता है इस मझली का क्लाउन फिश नाम इसके खुश्नुमा रंग और सक्रियय सभाव फ से आया है लेकिन यह एक आक्रमुख मछली है क्लाउन फिश पहली समुत्वी सजावटी मचली है ये लगवक 6-8 साल तक जीत प्रह सकती है 2003 की आनिमेटट फिल्म फाइंडिंग नीमों में मुख्य किरदार एक क्लाउन फिश थी तो चलिए आज की कविता शुरू करते हैं सुन्दर मचलीया है तैरही रंगी मचलिया है गोला रही आप छुलो हमें मुझको मुस्कुरा कर है कह रही गोल्डन फिश प्राम फिश है यहाँ दरियाए खोड़ा भी है यहाँ आहां देखो ही ने एक नगनासा समंदर है यहाँ कितना सुन्दर मचलियों का संजाद कितना रही कितना मजडा संग खामारे तैरो मुझको कह रही है बारे बार सुन्दर मचलिया है तैरही रंगी मचलिया है गोला रही आप छुलो हमें मुझको चेडा कर है कह रही चलिए साथ में धोराते हैं सुन्दर मचलिया है तै रही, रंगी मचलिया है बोला रही, आओ छुलो हमें, मुझको मुस्कुरा कर है कह रही गोल्डन फिश क्राम फिश है यहां, दरिया ए धोड़ा भी है यहां, आहां, देखो ही ने, एक नगना सा समंदर है यहां कितना सुन्दर मचलियों का संजार, कितना रंगी म, कितना मज़िदार, संग हमारे तैरो, मुझको कह रही है बारे बार सुन्दर मचलिया है तैर रही, रंगी मचलिया है बोला रही, आओ छुलो हमें, मुझको चेडा कर है कह रही लाइक बटन को प्रेस करें अपने दोस्तों और इसे दालों के साथ इसे शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को प्रेस करकर ग्रे करें ओके बाई